ENW versus INW WC 14 T twenty match, England women versus India women, women's world cup 2023 का 14 टी ट्वेंटी मैच जो कि खेले जाने वाला है। और गाइज ये वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 का एक सबसे बड़ा मैच है और आप सोच रहे होंगे कि ये सबसे बड़ा मैच क्यों है, क्योंकि गाइज दोनों ही टीमें अपने आप में काफी स्ट्रांग टीमें हैं, दोनों ही टीमें ऐसी है जो इस वर्ल्ड कप को जीत सकती है। क्योंकि इंग्लैंड वुमेन्स की बात करूं तो काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है, इसकी बॉलिंग यूनिट है वो काफी स्ट्रांग है और वही India वुमेन्स की तरफ से जो मिडिल ऑर्डर के प्लेयर है वो काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, चाहे वो ऋचा घोष हो, हरमनप्रीत कौर हो या फिर India के बॉलर्स हो। तो ये वाला मैच अपने आप में एक शानदार मैच होने वाला है और इस शानदार मैच में गई जो team बनेगी वो भी काफी डिफरेंट वे में बनेगी, क्योंकि इस वाले मैच में अपन उन प्लेयर्स को प्रायोरिटी ज्यादा देंगे जो इस प्रेशर सिचुएशन वाले मैच को हैंडल कर सकते हैं। तो वो कौन से प्लेयर होने वाले हैं अपन इस वीडियो में बात करेंगे। साथ में अपन बात करेंगे कि इस वाले मैच में वो कौन से प्लेयर है जो आपके लिए ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट होंगे। मतलब उन तीन प्लेयर्स के बारे में मैं बताऊंगा जिसको आपको ग्रैंड लीग में रखना ही रखना है। वो कौन सा प्लेयर है वो अपन इस वीडियो में देखेंगे। साथ में अपन देखेंगे कि कौन से ग्राउंड पे ये मैच खेला जाएगा, कैसा ये वाला पिच रहने वाला है, मतलब बैटिंग सपोर्टिव है या बॉलिंग सपोर्टिव है, क्योंकि ये वाला ग्राउंड अपने आप में एक काफी स्पेशल ग्राउंड है। अब वो क्यों है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूं। साथ में India की तरफ से भी एक से दो चेंज पॉसिबल है जो कि हो सकते हैं इस वाले मैच में। साथ में इंग्लैंड वुमेन्स की तरफ से कुछ चेंजेस है जो कि पॉसिबल है जो इस वाले मैच में बनने वाले हैं। और गाइज मैं उन सभी भाइयों को मुबारकबाद देना चाहूंगा जो भी भाई मेरा ये पाकिस्तान सुपर लीग हो या वुमेन्स वर्ल्ड कप हो, इनके वीडियोस को देख रहा है, पूरा वॉच कर रहा है और साथ में अच्छी विनिंग भी कर रहा है। मतलब आप लोगों का जो फीडबैक आ रहा है कि भाई जब से आपका वीडियो देखने लगा हूं काफी अच्छा प्रॉफिट होने लगा है। और गाइस मैं आपको क्लियरली बोल रहा हूँ, दिल से बोल रहा हूँ गाइस, काफी मेहनत करके आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ और एक एक इंफॉर्मेशन आपको देता हूँ ताकि मेरा भाई अच्छी विनिंग कर सके। तो गाइज आप सभी भाइयों का Sure Expert Support family में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एज ए छोटे भाई के नाते आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हो या पहले आ चुके हो बट अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जरूर से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि क्वालिटी मैचेस गाइज अब आ चुके हैं और इसके बाद अब आईपीएल आएगा, वुमेन्स आईपीएल आएगा। तो अगर सही में आपको विनिंग करनी है, अच्छी इंफॉर्मेशन चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल जरूर प्रेस करके रखें। साथ में गाइज मेरा टेलीग्राम चैनल है Sure Expert Support, जहां पे एक लाख पचास हजार से ज्यादा लोग बिल्कुल फ्री में टीम ले रहे हैं। तो आप भी गाइज उस फ्री टीम को ले सकते हैं, अच्छी विनिंग कर सकते हैं। और उस पर ज्वाइन करने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन और comment सेक्शन में पहले नंबर का लिंक है, बस उस पर आपको क्लिक करना है, टेलीग्राम पे आ जाना है, वहां पे आपको हर मैच का बिल्कुल फ्री अपडेट मिलेगा। तो जरूर से जाके ज्वाइन कर लेना, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है। और गाइज एक फाइनल चीज और बोलूंगा, पूरा वीडियो गाइज लास्ट तक देखिएगा, सीरियसली कह रहा हूं, ऐसे ऐसे प्लेयर आपको बताने वाला हूं जो शायद आपने अभी तक अपनी टीम में नहीं ले रखे होंगे, बट ये वीडियो देखने के बाद आप लेने वाले हो, तो जरूर से पूरा वीडियो देखिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है। तो EN-W vs IN-W WC 14 T20 match ये खेला जाएगा सेंट जॉर्जिया पार्क एलिजाबेथ में। और अगर इस ग्राउंड की गाइज मैं आपको खासियत बताऊं तो काफी फ्रेश ग्राउंड है, वेल बैलेंस है और यहाँ पे गाइज है ना पिच पे फास्ट बॉलर्स को काफी मदद मिलेगी क्योंकि इस पिच सरफेस पे काफी बाउंस है, तो फास्ट बॉलर्स को हेल्प यहाँ पे मिलने वाली है। साथ में गाइज यहाँ पे अगर मैं टी ट्वेंटी स्टैट्स की बात करूं तो ज्यादा मैच हुए नहीं है गाइज, यहाँ पे मेंस के ही मैच खेले गए हैं और टोटल तीन मैच हुए हैं गाइज मेंस के, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने दो, सेकंड ने एक, एवरेज स्कोर आप देखिए यहाँ पे 132 का है। तो रन बनाना इतना आसान होगा नहीं। और साथ में यहाँ पे जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बैटिंग करना पसंद करेगी, क्योंकि सेकंड इनिंग में मुझे लग रहा है थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। हेड टू हेड रिकॉर्ड में अगर आप देखोगे तो इंग्लैंड वुमेन्स का पलड़ा ही भारी है। इंग्लैंड ने 19 मैच जीते हैं, India ने केवल सात ही जीते हैं। और स्कोरिंग पैटर्न आप देखिए यहाँ पे 170 से कम एक बार और 150 से कम एक बार स्कोर बना है। तो काफी मजा आने वाला है गाइस इस वाले ग्राउंड के हिसाब से टीम बनाने में, वो अपन अभी बनाएंगे वीडियो में। और Telegram channel Sure Expert Support को आप जो जरूर से ज्वाइन कर लेना। फाइनल टीम फाइनल अपडेट, चाहे वो पाकिस्तान सुपर लीग का हो, चाहे वुमेन्स वर्ल्ड कप का हो या कोई भी सीरीज हो, हर मैच मैं गाइस कवर करता हूं, फ्री में टीम देता हूं और अच्छी विनिंग टीम देता हूं। तो कैसे ज्वाइन करना है, यूट्यूब के comment और डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाना है, पहले नंबर का लिंक है, उस पर क्लिक करके आपको हिस्सा बन जाना है। जरूर से गाइस ज्वाइन कर लेना, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। अब देखिए गाइस यहाँ पे जो लास्ट दो मैच हुए ना, ये अभी साउथ अफ्रीका जो टी ट्वेंटी लीग चल रही थी ना, वहां के मैचेस है और वहां पे किस तरीके से इस पिच ने बिहेव किया था वो बताने जा रहा हूं। 22 जनवरी 2023 को मैच हुआ था यहाँ पे सनराइजर्स और डरबन सुपर जायंट्स के बीच, और इसमें सनराइज ने पहले बैट करके 210 बनाए थे और डरबन यहाँ पे छियासी रन पे ऑल आउट हो गया। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे लग रहा है कि पहले बैट करते हुए स्कोर काफी बन सकता है, क्योंकि यहाँ पे 200 प्लस का स्कोर बना है।
इसके बाद यहाँ पे मैच हुआ सनराइज और पॉल रॉयल्स के बीच। इस वाले मैच में 130 बने, पॉल ने 131 बना दिए और ये वाला मैच यहाँ पे पाँच विकेट से विन कर लिया। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि पिच पे बैट्समैनों को भी हेल्प मिल सकती है। अगर कोई भी बैट्समैन थोड़ा ढंग से टिक गया ना तो रन बना सकता है। बट विकेट्स थोड़े फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा मिले, बट स्पिनर्स भी इंपैक्टफुल होंगे, क्योंकि वुमेन्स के मैचेस में स्पिनर काफ़ी विकेट्स निकाल के देते हैं। तो कौन सा स्पिनर आज के मैच में रखना है वो आप मेरे पे छोड़ दीजिए, मैं सब आपका क्लियर करके जाऊँगा। और गाइज ये है Exchange22 एप्लीकेशन, और इस एप्लीकेशन को अभी तक आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है तो YouTube के आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए, आपको Exchange22 एप्लीकेशन का लिंक दिखेगा, उस लिंक से जाके आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि डाउनलोड तो हम कर लेंगे, हमें बेनिफिट क्या होगा, क्योंकि विदाउट बेनिफिट के तो हम कुछ वर्क ही नहीं करते। तो गाइज अगर आप मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे और आप चार प्रोसीजर कर दोगे इस ऐप पे, अपना बैंक वेरीफाई, पैन वेरीफाई, आपका मोबाइल वेरिफिकेशन, ईमेल वेरिफिकेशन, अगर आपने चारों काम कर दिए तो आपको सौ रुपए देगी कंपनी, और इस सौ रुपए से आप यहाँ पे फ्री में ट्रेड कर सकते हो। Exchange22 बेसिकली एप्लीकेशन क्या है कि गाइज यहाँ पे आपको प्लेयर्स का बाय और सेल करना होता है कि जो प्लेयर आपको लगता है कि आज के मैच में अच्छा करेगा उसको बाय करिए, और जो प्लेयर लगता है कि आपको आज के मैच में अच्छा नहीं करेगा उसको सेल करिए। सिंपल बाय सेल का कॉन्सेप्ट है, बहुत इजी मेथड है, शानदार एप्लीकेशन है। मैं खुद यहाँ पे अच्छी विनिंग कर रहा हूँ और जो भी मेरे भाई यहाँ पे जुड़े हुए हैं वो भी अच्छी विनिंग कर रहे हैं। और यहाँ पे एक शानदार ऑफर चल रहा है जो कुछ ही टाइम के लिए है कि अगर आप यहाँ पे अभी हजार रुपए तक का डिपॉजिट करते हो तो आपको 20% एक्स्ट्रा रियल कैश मिलेगा। मतलब हजार रुपए अगर आपने डिपॉजिट किया तो आपको 1200 मिल जाएँगे, दो सौ रुपए बिल्कुल फ्री में कंपनी दे रही है। और इसमें कोई कोड नहीं डालना, कुछ नहीं डालना, सीधा ऑफर है। तो जल्दी से जाके डिपॉजिट करो, जल्दी से जाके खेलो। और आज के मैच में मैं यहाँ डिपॉजिट करूँगा और एक फ्री गिव अवे भी है गाइस यहाँ पे आज, वो कैसे मिलेगा वो मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। बट इस ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले और संभल के खेले। अब दोनों टीमों की प्लेइंग 11 डिस्कस करेंगे, साथ में अपन देखेंगे कि इसमें से कौन सा प्लेयर है जो बाहर जा सकता है, कौन सा प्लेयर है जो अंदर आ सकता है। इसमें से अपन देखेंगे कि कौन सा प्लेयर आज के मैच में अपन अपनी टीम बनाने के लिए रखेंगे, और साथ में अपन देखेंगे कि इनमें से कप्तान और वाइस कप्तान किसको बनाएँगे, और साथ में एक चीज और देखेंगे कि कौन सा बॉलर आज के मैच में कितने ओवर्स कराएगा, पावर प्ले में कौन कराएगा और लास्ट ओवर्स में कौन कराएगा। ये सारी चीजें अगर आपने देख ली, जान ली, तो कौन रोकेगा भाई विन करने से। इसलिए एक लाइक कर दो भाई की मेहनत के लिए, छोटा सा प्लीज गाइस। सबसे पहले इंग्लैंड वुमेन्स की प्लेइंग 11 देखते हैं। यहाँ पे डैनियल वॉर्ड, सोफी डंकली ये ओपनिंग पे आएगी। इसके बाद Alice Capsey, Natalia Sciver, Heather Knight, फिर Amy Jones, Kathy Brunt, Sophie Ecclestone, Charlie Dean, Sarah Glenn और लॉरेन बेल। ये इंग्लैंड वुमेन्स की एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है जो आज के मैच में रह सकती है।
India women's की तरफ से देखिए शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना, ये दोनों ओपनिंग पे आने वाली है। इसके बाद रॉड्रिगेज, हरमनप्रीत कौर, ऋचा घोष, फिर देविका वैद्य, दीप्ति शर्मा, पूजा वास्तेकार, राधा यादव, राजेश्वरी गायकवाड़ और रेणुका सिंह ठाकुर। ये देखिए India की प्लेइंग इलेवन है। अब स्मृति मंधाना वैसे तो फिट होके आ गई है, हाँ अगर थोड़ा सा कंसर्न रहता है तो हो सकता है वापस डैश पे भी चल जाए, बट chance थोड़े कम है। अभी के लिए एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन ये है। अब इसमें कौन आएगा कौन बाहर जाएगा वो अपन अभी आगे डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले गाइस यहाँ पे मैं विकेट कीपर सेक्शन से शुरुआत करता हूँ। विकेट कीपर सेक्शन में इंग्लैंड वुमेन्स की तरफ से नाम आता है एमी जॉन्स का। India के अगेंस्ट जब जब खेलती है 11 मैच खेले, 206 रन बनाए 21 के एवरेज से। और अगर आप रिसेंट फॉर्म पे जाओगे तो उतनी अच्छी है नहीं। लास्ट तीन मैचों में 12 12 6, तो कहीं ना कहीं अपनी फॉर्म के साथ थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही है। ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से आप रख सकते हो, स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से थोड़ी रिस्की है। India वुमेन्स की तरफ से देखिए ऋचा घोष नंबर पांच पोजीशन पे खेलेगी, बहुत ही बढ़िया बैटिंग कर रही है। मिडिल ऑर्डर में आकर वन साइडेड मैच कर देती है। और लास्ट तीन मैचों में आप फॉर्म देखिए चौवालीस, इकतीस, नाइनटी वन, डेफिनेटली अपनी ड्रीम फॉर्म में चल रही है। पर इंग्लैंड वुमेन्स के अगेंस्ट थोड़ा सा ये भी स्ट्रगल करती है। चार मैच में 77 रन है, बट फिर भी मैं कह सकता हूँ 20 के आसपास का एवरेज है, एक बढ़िया एवरेज है। तो ऋचा घोष को तो गाइज आपको रखना ही पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके की फॉर्म में है, जिस तरीके की रिदम में है, कहीं ना कहीं मुझे लगता है आज के मैच में भी अच्छा कर सकती है। But Amy Jones as a differential होगी, क्योंकि कम लोग लेके आएंगे। और अगर आपने ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से रखा और अगर ऋचा अच्छा नहीं करी, एमी अच्छा कर गई, तो कहीं ना कहीं आपकी रैंक बूस्टअप करेगी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि एमी को कैसे यूज करना है और ऋचा को कैसे करना है। इंग्लैंड वुमेन की गाइस बैटिंग सेक्शन की बात कर लेते हैं तो इसमें नाम आता है हेथर नाइट का, नंबर पांच पे खेलेगी। और गाइस ये प्लेयर पता है कैसे प्लेयर है, जब कोई बड़ा मैच होता है ना प्रेशर वाला, वहां पे ये प्लेयर निखर के आती है, क्योंकि मिडिल ऑर्डर में आकर एक अच्छी बैटिंग करती है। मुझे लग रहा है आज की ग्रैंड लीग की ये पहली पंट प्लेयर बन सकती है हेथर नाइट। और अगर आप लास्ट तीन मैच देखोगे चौदह, बत्तीस, नौ, India के अगेंस्ट एवरेज भी काफी अच्छा है, लगभग चौबीस का एवरेज है। और वुमेन्स के मैचों में अगर बीस से ऊपर का एवरेज भी है ना तो एक अच्छा एवरेज होता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है हेथर नाइट आपके लिए बढ़िया कर सकती है, डेफिनेटली आप रिस्क लेके रख सकते हो। सोफी डंकली ओपनिंग पे आएगी और बहुत अच्छी फॉर्म में है गाइस, ये शानदार प्लेयर है। India के अगेंस्ट सात मैच खेले, एक सौ तिरपन रन इकतीस के एवरेज से। और लास्ट पांच मैचों में आप देखिए तीन बड़ी इनिंग आई है, चौंतीस, साठ, फिफ्टी नाइन। डेफिनेटली डंकली काफी अच्छा कर रही है, तो डेफिनेटली आप रख सकते हो। इसके अलावा डैनियल वॉट की बात करूं, ओपनिंग पे आने वाली है और एवरेज आप देखिए यहाँ पे India के अगेंस्ट तीस का है, लास्ट तीन मैचों में सोलह, ग्यारह, चौबीस, ग्यारह। तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी फॉर्म डैनियल वॉट की है ना इस टूर्नामेंट पे उतनी अच्छी नहीं रही, उतनी इफेक्टिव नहीं रही। बट मुझे लग रहा है आज के मैच के लिए आपको यहाँ से दो प्लेयर रखने ही चाहिए।
अब दो प्लेयर कौन कौन हो सकते हैं, एक तो सोफी डंकली मुझे लग रहा है अच्छा करेगी और एक डैनियल वॉट मैं कह रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा सा ओपनिंग पे आएगी तो बैटिंग कंफर्म आने वाली है, एक प्लस पॉइंट है, साथ में दोनों अटैकिंग बैटिंग करते हैं तो कहीं ना कहीं अच्छा कर सकते हैं। हैथर नाइट को आपको कब रखना है, जब अगर आप डैनियल वॉट को नहीं लेना चाहते और अगर आपको लगता है इंग्लैंड वुमेन्स के काफी विकेट्स गिरेंगे तो उस केस में आप हैथर नाइट को रखना, बट उस केस में फिर आपको India वुमेन के बॉलर्स को भी ज्यादा से ज्यादा रखना है, क्योंकि वो विकेट्स लेंगे तभी ही इसकी बैटिंग आएगी। इस चीज को आप पॉइंट आउट कर लेना। अभी गाइस मैं आपको फाइनल टीम दिखाऊंगा तब आपको और क्लियर कर दूंगा। India वुमेन्स की तरफ से बैटिंग सेक्शन में बात करें, सबसे पहला नाम आता है स्मृति मंधाना का, जो कि ओपनिंग पे आएगी। और ये गाइज है ना, ये थोड़ा सा इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट अच्छा खेलती है। आप देखिए 17 मैच में 600 रन बनाए, 40 का एवरेज है। अगर आप ओवरऑल टी ट्वेंटी का एवरेज देखोगे ना तो 27 का ही है, पर इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट खेलना इसको भी पसंद है। बट अगर आप रिसेंट फॉर्म पे जाओगे ना, रिसेंट फॉर्म बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। लास्ट पांच मैचों में केवल 15 रन बनाए। तो यहाँ पे थोड़ा सा स्मृति मंधाना पे क्वेश्चन मार्क है कि क्या आज के मैच में फॉर्म आएगी। बाकी रिकॉर्ड कह रहा है कि इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट अच्छा कर सकती है, तो ग्रैंड लीग के पॉइंट आउट से आप रिस्क ले सकते हैं। हरमनप्रीत कौर नंबर चार पे आने वाली है और बहुत अच्छा कर रही है हर मैच में। आप देखिए तैंतीस, सोलह, इक्कीस, बत्तीस और एवरेज भी अच्छा है इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट 25 का है। जैमी रॉड्रिगेज की बात करूं, लास्ट पांच मैचों में दो बड़ी इनिंग आई है, तिरपन और इकतालीस की। बाकी इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट एवरेज 20 का है। और शेफाली वर्मा की बात करूं जो कि ओपनिंग पे आएगी, या गाइस ये प्लेयर है ना मुझे थोड़ी सी डाउटफुल, थोड़ी रिस्की लगती है, क्योंकि इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट एवरेज 9 मैच में 140 रन है, 16 का एवरेज है। और अगर आप रिसेंट फॉर्म पे जाओगे 28 रन, 33 रन, 9 रन एक विकेट, 15 रन एक विकेट, तो कहीं ना कहीं फॉर्म तो काफी अच्छी है, पर थोड़ा सा मुझे लग रहा है इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट रिकॉर्ड थोड़ा खराब है। बाकी आप रॉड्रिगेज और शेफाली वर्मा का रिकॉर्ड देखोगे ना, दोनों का लगभग सेम सा है, बट शेफाली वर्मा के साथ पॉइंट आउट क्या है कि ये बॉलिंग भी कराती है। आप देखिए एक एक विकेट निकाले हुए हैं, तो कहीं ना कहीं वो प्लस है। तो मुझे लग रहा है आपको शेफाली वर्मा प्लस और यहाँ पे हरमनप्रीत कौर प्लस, इन दोनों के साथ जाना चाहिए, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। बाकी आप रॉड्रिगेज और स्मृति मंधाना तो टोटली रिस्की चॉइस है, हो सकता है चल भी जाए, हो सकता है ना भी चले, वो मैं आप पे छोड़ता हूँ कि आपको रखना है कि नहीं रखना। यहाँ पे बात करें इंग्लैंड वुमेन के ऑलराउंडर्स की। इंग्लैंड वुमेन का ऑलराउंडर सेक्शन बहुत स्ट्रांग है। इसमें सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इनकी प्लेयर है नतालिया स्काइवर, फास्ट बॉलर है, मिडिल ऑर्डर में आकर बैटिंग करती है। लास्ट मैच अच्छा नहीं गया इसका, पांच रन बनाए, बट उससे पहले 40 बनाए, उससे पहले इक्यावन, उससे पहले 20 और एक विकेट भी निकाला है। तो कहीं ना कहीं स्काइवर एक बढ़िया चॉइस है। और अगर आप India के अगेंस्ट एवरेज देखोगे तो 27 का है। तो जिस तरीके का ये बड़ा मैच है, हाई वोल्टेज मैच है, तो कहीं ना कहीं अच्छा कर सकती है मिडिल ऑर्डर में आकर और बॉलिंग भी करती है। तो कप्तान और वाइस कप्तान का भी कैंडिडेट आप बना सकते हैं। इसके अलावा कैथी ब्रंट फास्ट बॉलर है, हर मैच में एक एक विकेट निकाल के दे रही है। India के अगेंस्ट 16 मैच में 22 विकेट निकाले। और यहाँ पे कैप्सी की बात करूं, कैप्सी का देखिए आप रिसेंट फॉर्म देखिए आप, आप खुद देखिए कितना जबरदस्त है, इक्यावन तेरह अट्ठाईस इकसठ, लास्ट चार मैचों से कंटिन्यू रन बना के दे रही है। बट एक चीज का ध्यान रखना, कैप्सी अगर आप ले रहे हो ना तो एज ए बैट्समैन ही रखना। अगर आप सोच रहे हो एज ए बॉलर आपको पॉइंट देगी तो वो नहीं मिलने वाले। और India के अगेंस्ट एवरेज तैंतालीस का है, बट आप देखिए सत्तासी रन ही है इसमें, तो कहीं ना कहीं एक बड़ी इनिंग खेली है जो कि नाबाद नाबाद वाली है, इसलिए एवरेज बढ़ा हुआ है। बट यहाँ पे कापसी भी बढ़िया है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि इंग्लैंड वुमेन का कौन सा ऑलराउंडर अपन आज के मैच में रखें, वो किसको रखना है वो मैं अभी आपको आगे दिखाऊंगा, जब मैं आपको फाइनल टीम दिखाऊंगा तब बताऊंगा। बाकी स्काइवर को तो रख ही लेना। India वुमेन्स के ऑलराउंडर्स में देखिए दीप्ति शर्मा को तो आग बंद करके रख लेना है, हर कोई रखेगा, आप ही नहीं, और बहुत ही बढ़िया कर रही है। और रिसेंट फॉर्म आप देखिए तीन विकेट एक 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 एक, और एवरेज भी अच्छा है, तेरह विकेट निकाल लिए हैं इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट। पूजा वास्तेकार, इसको मैं गाइस आपको बता दूं इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट उतने विकेट्स मिलते नहीं है, सात मैच खेले केवल दो ही विकेट मिले, तो वो कहीं ना कहीं एक माइनस पॉइंट हो सकता है। अगर आप रिसेंट फॉर्म पे जाओगे तो वो तो अच्छी है, बट मुझे लग रहा है पूजा वास्तेकार की जगह अगर कोई और बॉलर आपको बेटर मिल जाए तो उसके साथ जा सकते हो, क्योंकि इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट रिकॉर्ड खराब है और देविका वैद्य का रिकॉर्ड भी उतना अच्छा है नहीं, रिसेंट फॉर्म अच्छी है नहीं। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है दीप्ति शर्मा ही एकमात्र एक बेटर चॉइस है जिसके साथ अपन जा सकते हैं। बाकी दोनों थोड़ी रिस्की है, थोड़ा डाउटफुल है, उतनी अच्छी फॉर्म में है नहीं इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट। यहाँ पे बात करें गाइस इंग्लैंड वुमेन के बॉलर्स की। अब इंग्लैंड वुमेन्स का बॉलिंग सेक्शन तो गाइस देखिए वैसे भी काफी स्ट्रांग है, सारे के सारे बॉलर बहुत अच्छे फॉर्म में है और हर मैच में विकेट निकाल के देते हैं। अगर सोफी एस्क्लेटन की बात करूं, India के अगेंस्ट बारह विकेट है और इसकी तो फॉर्म देखिए गाइस लास्ट तीन मैचों में नौ विकेट है, तीन तीन तीन, मतलब कप्तान भी बना दो, वाइस कप्तान भी बना दो, विकेट देके देगी, पॉइंट देगी, शानदार प्लेयर है। सरा ग्लैन की बात करूं, आठ मैच आठ विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देखिए तीन एक एक तीन एक, मतलब ये भाई तो ये भी खतरनाक भाई, भाई दोनों डेंजरस, बहुत जबरदस्त। लॉरेन बेल की बात करें, इसको India के अगेंस्ट दो मैच खेले, विकेट मिला नहीं है और लास्ट दो मैचों से थोड़ी फॉर्म के साथ जूझ रही है। और चार्ली डीन की बात करूं, ये भी गाइस बहुत अच्छी प्लेयर है, शानदार फॉर्म में। अगर आप लास्ट पांच मैच देखोगे ना तो एक मैच इसका खराब गया है, बाकी दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट और टी ट्वेंटी में सात मैच तेरह विकेट। तो कहीं ना कहीं इंग्लैंड वुमेन के स्पिनर जो है ना वो कमाल कर रहे हैं, चाहे वो एस्क्लेटन हो, ग्लैन हो या डीन हो, बट India वुमेन्स के प्लेयर मुझे लगता है स्पिन को ढंग से खेल सकते हैं, तो वो थोड़ा सा प्लस लेके आप लॉरेन बेल के साथ रिस्क ले सकते हैं। बाकी तो आपको यहाँ पे इनके स्पिनर को रखना ही पड़ेगा, बहुत अच्छी फॉर्म में, बहुत अच्छे टच में। अब यहाँ पे बात करते हैं India वुमेन्स के बॉलर्स की।
India women का जो बॉलिंग सेक्शन है ना, वो थोड़ा सा वीक लग रहा है, जिसमें रेणुका सिंह ठाकुर है। अगर आप देखिए रिसेंट फॉर्म और इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट चार मैच खेले, केवल एक ही विकेट मिला है, तो वो थोड़ा कहीं ना कहीं माइनस पॉइंट है। राधा यादव की बात करूं, दो एक दो इंग्लैंड के अगेंस्ट बारह मैच दस विकेट, और राजेश्वरी गायकवाड़ की रिसेंट फॉर्म उतनी अच्छी है नहीं, लास्ट तीन मैचों में एक विकेट मिले है, तो बट इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट इसका रिकॉर्ड थोड़ा बेटर है, तीन मैच में पांच विकेट है। तो कहीं ना कहीं राजेश्वरी गायकवाड़ ग्रैंड लीग के लिए दूसरी डिफरेंशियल पिक बन सकती है, क्योंकि कम लोग लेके आएंगे वहां पे ये मुझे लग रहा है एक आध विकेट निकाल के दे सकती है, तो वो थोड़ा सा प्लस पॉइंट हो सकता है। बाकी यहाँ पे ठीक ठाक बॉलिंग लग रही है India वुमेन की। अब गाइस सबसे बड़ी बात आती है कि कौन सा बॉलर इस वाले मैच में कितने ओवर्स कराएगा, डेथ में कौन कराएगा और पावर प्ले में कौन कराएगा, ये भी जानना आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि गाइस मेरा वीडियो आपको पता है कंप्लीट पैकेज होता है जहां पे हर इंफॉर्मेशन होती है। उसके बाद भी आप वीडियो पे लाइक नहीं करते तो बहुत सीरियसली बहुत दुख होता है। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लोगे, फैमिली का हिस्सा बन जाओगे, तो जो भी मैं अपडेट दूंगा वो आपको मिलता रहेगा। इसलिए यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन comment सेक्शन में एक सिंपल सा लिंक है, उस पर क्लिक करना है, ज्वाइन होना है। पसंद आए तो रहना, लेफ्ट होके चल जाना, पर ज्वाइन गाइस जरूर करिए, रिक्वेस्ट। इंग्लैंड वुमेन की गाइस बॉलिंग सेक्शन में देखिए Sophie Ecclestone, Charlie Dean, Sarah Glenn, ये अपने बारह ओवर करा देगी, चार चार ओवर तीनों को मिल जाएंगे। इसके बाद ये बचे आठ ओवर और प्लेयर रह गए तीन, लॉरेन बेल, कैथी ब्रंट और स्काइवर। तो इनके बीच यहाँ पे बटने वाले हैं और डेथ ओवर्स में आएंगे बेल और ब्रंट, तो थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं, लास्ट ओवर्स में आएंगे। India वुमेन की तरफ से रेणुका सिंह, पूजा वास्तेकार, गायकवाड़ और दीप्ति शर्मा, ये अपने लगभग सोलह ओवर करा देंगे। बाकी जो बचेंगे शेफाली वर्मा, राधा यादव और देविका वैद्य में बटेंगे। और राधा यादव ने तो लास्ट मैच में शायद बॉलिंग भी नहीं कराई थी, तो कहीं ना कहीं ऊपर के चार बॉलर है ना, वो थोड़े से फोकस करने वाले हैं। बट मुझे लग रहा है आज के मैच में कुछ अलग भी हो सकता है, डिपेंड करता है मैच के सिचुएशन पे। डेथ में आएंगे रेणुका सिंह ठाकुर और दीप्ति शर्मा। जीएल के पंट प्लेयर आज के मैच के लिए मैंने कहा था हैथर नाइट जो होती है वो बड़े मैचों में काफी अच्छा करती है, तो हैथर नाइट है, स्काइवर है, ऋचा घोष है, स्मृति मंधाना और शेफाली वर्मा, ये पांच प्लेयर है जो जीएल के पंट प्लेयर बन सकते हैं। आप बेसिकली इन पर नजर रख सकते हैं। इंग्लैंड वुमेन की तरफ से ये प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, इसमें से लॉरेन विल्फ्रिड है, कोई chance नहीं है मुझे आएगी, मैया बाउचर है, डैनियल गिब्सन है, कैट क्रॉस है, फ्रियॉन डेविस है और ईसी योंग है। बट इनमें से मुझे कोई भी नहीं लग रहा जो अगर कोई भी लाइनअप में आता है वो अपनी team में लेने लायक है, उतने अच्छे ये लग नहीं रहे यहाँ पे। और India वुमेन्स की तरफ से ये सारे प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, इसमें से भी मुझे chance कम लग रहे हैं कि कोई आने वाला है। कोई भी आता है या खेलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट दूंगा, आप वहां पे ज्वाइन रहना, आपको अपडेट मिल जाएगा। प्लेयर बैटल देख लेते हैं आज के मैच का। कई भाइयों के दिमाग में कंफ्यूज रहता है कि यार ये प्लेयर को रखे ड्रॉप कर दे, तो वो चीजें काफी हद तक इससे क्लियर हो जाती है कि कहीं ना कहीं ये प्लेयर आज के मैच में खेल रहा है और सामने वाली team के पास वो बॉलर है जो कहीं ना कहीं इसको आउट कर सकता है, तो उसके बेस पे वो ड्रॉप कर सकता है। जैसे एमी जॉन्स है ना, यहाँ पे गायकवाड़ के अगेंस्ट स्ट्रगल कर दिया, आठ बॉलों के अंदर दो बार आउट कर दिया है एमी जॉन्स को राजेश्वरी गायकवाड़ ने। तो कहीं ना कहीं जॉन्स आज के मैच में रिस्की है और राजेश्वरी गायकवाड़ अपने आप एक बढ़िया पिक बनने वाली है। इसके अलावा सोफी डंकली को दीप्ति शर्मा चौंतीस बॉलों के अंदर दो बार आउट कर चुकी है। डैनियल वॉट को भी राधा यादव और दीप्ति शर्मा तीन और दो बार और स्काईवर को राधा यादव दो बार आउट कर चुके हैं अड़तीस बॉलों के अंदर। तो कहीं ना कहीं ये थोड़े ये प्लेयर है जो रडार में है, रिस्की है, जो आपको पॉइंट दे सकते हैं और इनको आप ड्रॉप भी कर सकते हो। India की तरफ से आप देखिए रीचा घोष को सोफी एस्क्लेटन 20 बॉलों के अंदर दो बार आउट कर चुकी है, तो रीचा घोष भी आज रडार पे है। हरमनप्रीत कौर को चार बार आउट कर चुकी है सरा ग्लेन। अगर आप ऐसे देखोगे तो गाइस फिर तो सभी को आउट कर दो, क्योंकि कोई ना कोई किसी को तो आउट किया ही है, तो इसके बेस पर तो फिर सभी आउट हो जाएंगे। तो मैं अभी के लिए यहाँ पे ये रिकमेंडेड नहीं करूंगा। बट शेफाली वर्मा को थोड़ा सा देख लेना, कैथी ब्रंट सत्रह बॉलों के अंदर ही दो बार आउट कर चुके हैं, तो कहीं ना कहीं अगर बीस बॉलों के अंदर आउट हो रहा है तो एक वो बड़ा फिगर है, तो उसके बेस पर आप देख सकते हैं। अब गाइस फाइनल टीम देखेंगे, ग्रैंड लीग की टीम देखेंगे, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन देखेंगे। उससे पहले आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन। तो I N W versus E N W fourteen T twenty world cup match free give away question है कि आज के मैच में मैन ऑफ द मैच कौन सा प्लेयर रहने वाली है। मतलब उस प्लेयर का नाम आपको बताना है जो आज के मैच में मैन ऑफ द मैच रहेगी। आंसर आपको कैसे देना है, आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। आंसर देते समय तीन चीजों का ध्यान रखना है, वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और Telegram sure expert support join, जिसका डिस्क्रिप्शन और comment में पहले नंबर का लिंक है, तो जरूर से जाके आंसर करें और टेलीग्राम ज्वाइन करें। अब गाइज आपको यहाँ पे मैं फाइनल टीम दिखाने जा रहा हूँ आज के मैच की, क्या टीम मैंने आपके लिए बनाई है। तो गाइज यहाँ पे अगर अपन आज के मैच की टीम देखेंगे तो सबसे पहले अगर मैं आपको स्मॉल लीग की टीम दिखाऊं जिस टीम के साथ मैं आज खेलने वाला हूं, तो सबसे पहले है रीचा घोष, जो विकेट कीपर सेक्शन में मेरे हिसाब से बेस्ट चॉइस है। बैटिंग सेक्शन में देखिए हरमनप्रीत कौर है, शेफाली वर्मा है और सोफी डंकली है, ये तीनों के साथ मैं गया हूँ। यहाँ पे आप एक चेंज कर सकते हैं, आप यहाँ पे शेफाली वर्मा की जगह जैमी रॉड्रिगेज या स्मृति मंधाना के साथ भी जा सकते हैं, बट मेरे हिसाब से रॉड्रिगेज थोड़ी ज्यादा बेटर पिक हो सकती है। ऑलराउंडर में ये चारों ऑलराउंडर रखे हैं, जिसमें दीप्ति शर्मा है, एक आपसी है, नतालिया स्काइवर है और पूजा वास्तेकार है। बट एक चीज बता दूं, पूजा वास्तेकार का रिकॉर्ड उतना अच्छा है नहीं इंग्लैंड वुमेन के अगेंस्ट, तो यहाँ पे आप वास्तेकार की जगह India वुमेन्स की या तो राजेश्वरी गायकवाड़ के साथ जा सकते हैं या रेणुका सिंह ठाकुर को भी आप ले सकते हो, वो दो एक बेस्ट चॉइस हो सकती है। इंग्लैंड वुमेन की तरफ से सोफी एस्क्लेटन, सरा ग्लेन और सी डीन। तो ये मेरी टीम है, इसमें मैं एक सौ दो चेंज करूंगा। यहाँ तक है पूजा वास्तेकार की जगह मैं शायद राजेश्वरी गायकवाड़ या रेणुका सिंह के साथ जा सकता हूँ, या फिर मैं शेफाली वर्मा की जगह यहाँ पे रॉड्रिगेज या स्मृति मंधाना के साथ भी जा सकता हूँ। तो वो मैं टॉस के टाइम आपको अपडेट दे दूंगा। आप यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन comment पे टेलीग्राम का लिंक है, वहां पे ज्वाइन करके रखिएगा, आपको अपडेट मिल जाएगा कि फाइनल टीम क्या होगी और फाइनल कॉल क्या होगी आज के मैच की। अब दूसरी टीम भी दिखा देता हूं।
देखिए ये वाली team भी आप यूटिलाइज कर सकते हैं as a differential, as a grand league के पॉइंट ऑफ व्यू से, या जो भाई स्मॉल लीग में थोड़ा डिफरेंट जाना चाहते हैं, थोड़ी रिस्क के साथ जाना चाहते हैं, क्योंकि सेफ वे में विनिंग करना बड़ा मुश्किल है, थोड़ा तो रिस्क लेना पड़ेगा। तो ये team क्या है, इसमें एमी जॉन्स है, स्मृति मंधाना है, रॉड्रिगेज है और डैनियल वॉट है। ये तीनों काफी डिफरेंशियल प्लेयर है जो बहुत कम लोग लेके रखेंगे। रॉड्रिगेज को तो फिर भी सब रख लेंगे, पर स्मृति मंधाना और डैनियल वॉट हो सकता है कम लोग लेके रखे। ऑलराउंडर में दीप्ति शर्मा, नतालिया स्काइवर और बॉलिंग सेक्शन से देखिए एस्क्लेटन है, सरा ग्लेन है, लॉरेन बेल। लॉरेन बेल मुझे लग रहा है काफी अच्छा कर सकती है क्योंकि पिच पे फास्ट बॉलर्स को हेल्प है, तो कहीं ना कहीं ये विकेट निकाल के दे सकती है। रेणुका सिंह ठाकुर है और राधा यादव है। तो ये वाली team भी आप ग्रैंड लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से या स्मॉल लीग के पॉइंट ऑफ व्यू से रख सकते हो। अब कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट है, उससे पहले आपने अगर Exchange22 एप्लीकेशन पे अभी तक साइन अप नहीं किया है तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में इसका लिंक है, जाके डाउनलोड करिए। जैसे ही आप मेरे लिंक से डाउनलोड करोगे, चार प्रोसीजर आपको करने हैं, bank verify, PAN verify, mail verification, mobile verification. जैसे ही आपने चारों काम कर लिए आपको सौ रुपए मिलेंगे, जिससे आप बाय ट्रेड कर सकते हो। मतलब जो प्लेयर आपको लगता है कि आज के मैच में अच्छा करेगा उसको बाय कर लीजिए, और जो प्लेयर आपको लगता है आज के मैच में अच्छा नहीं करेगा उसको सेल कर लीजिए। सिंपल कॉन्सेप्ट है जिससे आप विनिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में गाइस एक नो लॉस लीग लगी हुई है वुमेन्स वर्ल्ड कप में, कि अगर आप यहाँ पे वुमेन्स वर्ल्ड कप खेलते हो और अगर आपका पंद्रह सौ रुपए तक का लॉस होता है तो कंपनी उसको बियर करेगी, बट उसके लिए कुछ टर्म एंड कंडीशन है जो आपको फुलफिल करना होगा। तो जरूर से इस ऐप पे खेले, बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है। सीरियसली गाइस, जिस लोगों को अपना प्रॉफिट लिमिट में रखना है और लॉस भी लिमिट में देना है, यहाँ पे बहुत सिक्योरिटी के साथ खिलाया जाता है, तो बहुत सेफेस्ट चॉइस है। तो जरूर से डाउनलोड करें, बट इस ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले और संभल के खेले। कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच के लिए दीप्ति शर्मा और नतालिया स्काइवर दो बेस्ट चॉइस लग रही है आज के मैच के पॉइंट आउट से कप्तान और वाइस कप्तान के लिए। बाकी मैं फाइनल कॉल टॉस के टाइम ही दूंगा, वहां पे आप टेलीग्राम पे अपडेट मिल जाएगा। तो I N W versus E N W मतलब India women versus England women, fourteen T twenty world cup 2023 women's detail preview यहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा वीडियो का इस फुल इन्फॉर्मेटिव था, एजुकेशन पर्पस पे था, और मैंने आपको बोला इस ऐप पे खेलो, वहाँ खेलो, देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी उस चीज़ के लिए फोर्स नहीं करता। और जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना और चैनल को सब्सक्राइब कर जाना, ठीक है भाइयों, नमस्कार।